Good morning friends, welcome to today's lecture of distillation troubleshootings. Friends, आज की इस लेक्चर में बेसिकली मैं आपको ये बताऊंगा कि Distillation टावर को जब आप ऑपरेट करने जाते हैं तो उसमें किस किस तरीके की चैलेंजेस हैं जो आपको देखने को मिलेंगे और बेसिक Troubleshootings के बारे में जो आपको डे टू डे लाइफ में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। बिफोर स्टार्टिंग टुडेज़ लेक्चर, अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना ज़्यादा पॉसिबल है उतना ज़्यादा वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड से शेयर कीजिए। सो, सबसे पहले हम बात करते हैं Distillation के जनरल सेटअप्स के बारे में। तो जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि Distillation के जनरल सेटअप्स में बेसिकली दो तरीके के होते हैं। एक होता है आपका बैच Distillation और एक होता है आपका कॉन्टीन्यूस Distillation. बैच Distillation के केस में बेसिकली नीचे केटल रहती है जिसमें आप स्टीम का फ्लो देते हैं। आफ्टर that इसके ऊपर एक Distillation टावर लगा रहता है, देन ऊपर टॉप में आपके कंडेंसर्स होते हैं, देन यहाँ पे आपका रिफ्लक्स आता है और इधर पे आप कलेक्शन लेते हैं। अगर अगर हम बात करते हैं कि कॉन्टीन्यूस Distillation टावर्स में बेसिकली जिस जो आपका टावर रहता है उसके मिड से फीड जाती है। आफ्टर that नीचे आपका ये केटल रहता है और यहाँ पे रिबॉलर रहता है, इसमें स्टीम घूमती रहती है। देन यहाँ पे आपका बॉल ऑफ होता है और बॉल ऑफ होने के बाद में आपके डिज़ायर्ड जो भी पैरामीटर्स हैं वो अचीव होते हैं। कॉन्टीन्यूस Distillation टावर एक या फिर एक से ज़्यादा भी एक लाइन में हो सकते हैं, वो डिपेंड करता है आप किस तरीके का ऑपरेट कर रहे हैं। बाकी का पूरा का पूरा सेटअप बिल्कुल सेम रहता है। ये बैच बैच Distillation टावर्स में भी आप ऊपर ये टॉप से आप वैक्यूम लगा सकते हैं, ये एटमॉस्फेरिक भी होता है, डिपेंड करता है कि आप एटमॉस्फेरिक ऑपरेट कर रहे हैं या फिर वैक्यूम से आप ऑपरेट कर रहे हैं। वैक्यूम को लगाने के लिए बेसिकली हम ejectors का यूज़ करते हैं जो हमारे जो हमारे वैक्यूम बनाने के लिए काम में आते हैं। सो, अब मैं आपको बेसिक Troubleshootings के बारे में बताता हूँ। सबसे पहले याद रखिएगा कि ये केटल, इस केटल में हम जो मटेरियल फिलअप करते हैं वो केटल की कैपेसिटी से कभी भी 85% से ऊपर फिलिंग मत कीजिएगा, बिकॉज अगर आप 85% से ऊपर फिलिंग में जाते हैं तो ये चांसेस रहते हैं कि आपका जब आप अपने मटेरियल को आप हीटअप करेंगे तो आपका मटेरियल प्रॉपर तरीके से बॉल ऑफ ही नहीं होगा, बिकॉज ओवर फिलिंग की वजह से आपके सफिशिएंट वेपर्स प्रोड्यूस ही नहीं रहे, प्रोड्यूस ही नहीं हो पाएंगे और आप ढूंढते ही रह जाओगे कि प्रॉब्लम क्या है। तो सबसे पहला टिप कि जब भी आप कोई भी बैच लेते हैं तो हमेशा याद रखिएगा कि आपकी जो केटल्स है उसको 85% से ऊपर फिलिंग पे कभी भी मत फिलअप कीजिए। सेकेंड सेकेंड होता है आपका स्टीम का फ्लो रेट।
अगर आपके पास में फुल्ली ऑटोमेशन है देन इन दैट केस आप स्टीम का फ्लो रेट आप कंट्रोल कर सकते हैं कि कितनी स्टीम आपको देनी है डिपेंडिंग अपॉन कितना आपको बॉल ऑफ रेट चाहिए। बट मान लीजिए कि आपके पास में यहाँ पे कोई मास फ्लोमीटर नहीं लगा हुआ है, इन दैट केस आपको मैनुअली कंट्रोल करना है। तो उस केस में आप क्या ध्यान देंगे कि यहाँ पे फिर हम जैकेट का प्रेशर देखते हैं, बिकॉज जो भी स्टीम आप दे रहे हैं कैटल में वो स्टीम आपकी अगर कंज्यूम हो रही है तो जैकेट में कोई भी प्रेशर नहीं डेवलप होता है। तो इसीलिए याद रखिएगा कि हम जैकेट का प्रेशर आपका मैक्सिमम 0.5 से 0.7 केजी तक हम ऑपरेट करते हैं। ये मैं उस लिए वहाँ पे बता रहा हूँ जहाँ पे आपके पास में कोई भी ऑटोमेशंस प्रेजेंट नहीं होते हैं। इन दैट केस आप मैक्सिमम जैकेट प्रेशर 0.5 से 0.7 के बीच में ऑपरेट कीजिएगा, इसके ऊपर मत जाइएगा। थर्ड, अब हम बात करते हैं कि इसमें जो Stream trap लगा हुआ रहता है, याद रखिएगा कि Stream trap जो ये स्टीम की लाइन में लगा रहता है उसका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर जो आपका Stream trap है वो प्रॉपर तरीके से वर्किंग नहीं होगा, इन दैट केस आपको क्या प्रॉब्लम आएगी कि आपकी जो स्टीम है वो आपकी लॉस होती चली जाएगी, स्टीम आपकी लॉस होती चली जाएगी और आपको ये भी चांसेस पॉसिबल है कि आपकी जो जैकेट है जैकेट में पानी भर जाए, बिकॉज प्रॉपर तरीके से आपका कंडेंसेट जो है वो रिलीज़ नहीं होगा। इन दैट केस आपकी जैकेट का प्रेशर आपको एक के जी डेढ़ के जी तक भी इवन दिखाएगा, बट आपको सफिशिएंट जो बॉल ऑफ है वो आपके टावर में मिलेगा ही नहीं। तो याद रखिएगा कि यहाँ पे जो आप ट्रैप लगाते हैं स्टीम की लाइन में, जो आप ट्रैप लगाते हैं वो ट्रैप आपका प्रॉपर तरीके से वर्किंग होना चाहिए, ये हमेशा इंश्योर कीजिएगा, बिकॉज अगर ट्रैप आपका प्रॉपर तरीके से वर्किंग नहीं होगा इन दैट केस आपको कभी भी सफिशिएंट बॉल ऑफ नहीं मिलेगा और आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है। तो याद रखिएगा, और जब भी, भी आप Distillation टावर स्टार्ट करते हैं इन दैट केस आप बाईपास वॉल थोड़ा सा खोल के जो भी आपका कंडेंसेट जैकेट में कलेक्ट है वहाँ से आप उसको ड्रेन कर दीजिए। आफ्टर दैट बात करते हैं ये Distillation टावर की पैकिंग्स की। इन पैकिंग्स को जनरली आप हर बैच से पहले नहीं ध्यान देते हैं, बट याद रखिएगा कि जो सेपरेशन होता है वो बेसिकली इस टावर के बीच की पैकिंग की वजह से होता है। अगर ये पैकिंग्स आपकी डैमेज हो जाएंगी तो आपको कभी भी सफिशिएंट सेपरेशन नहीं मिलेगा। अगर मान लीजिए आप लगातार ऑपरेट कर रहे हैं टावर और आपको सफिशिएंट सेपरेशन नहीं मिलते हैं, इन दैट केस आपके पास में लास्ट ऑप्शन ये बचता है कि आपको अपना इस टावर को ओपन करना है और इसके अंदर की पैकिंग्स को चेक करना है कि वो पैकिंग्स अच्छी हैं या फिर नहीं है। देन फिर हम बात करते हैं आपका, ये देखिए ये टॉप पे आपका कंडेंसर लगा हुआ रहता है। याद रखिएगा इस कंडेंसर का काम मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि नीचे से आने वाले वेपर्स को कंडेंस करना। अब इन कंडेंसर में कंडेंस करने के लिए बेसिकली यूटिलिटी फ्लो करती है, तो याद रखिएगा कि यूटिलिटी का temperature और यूटिलिटी का फ्लो कितना आ रहा है, ये दो चीज़ें बहुत ही क्रिटिकल रोल यहाँ पे प्ले करती है, बिकॉज अगर यूटिलिटी का temperature आपका बढ़ा हुआ रहेगा, मान लीजिए आपको कूलिंग वाटर आप यूज़ कर रहे हैं, उसका temperature ऑलरेडी बढ़ा हुआ है, इन दैट केस जो भी वेपर्स यहाँ से ऊपर की तरफ जा रहे हैं ये उस वेपर्स को कंडेंस ही नहीं करेगा। इन दैट केस आपका जो टावर है इसका जो प्रेशर है वो प्रेशर आपका बढ़ने लग जाएगा। In that case may be a chance कि कंडेंसर के बाद में जो वेंट होता है वहाँ से आपका वेंट से आपका मटेरियल भी उठा के सारा का सारा बाहर फेंक सकता है। सेकेंड, आपको कंडेंसर में यूटिलिटी का प्रॉपर फ्लो आ रहा है या नहीं आ रहा है वो भी ध्यान देना है, बिकॉज अगर यूटिलिटी का प्रॉपर फ्लो नहीं आएगा इन दैट केस जो भी वेपर्स आपके ऊपर की तरफ मूव कर रहे हैं वो वेपर्स आपके कंडेंस नहीं होंगे। अगर वो वेपर्स आपके कंडेंस नहीं रहेंगे तो आपका जो टावर है वो एकदम से प्रेशराइज हो जाएगा और आपका कहीं से भी लीकेज मार सकता है या फिर वेंट से आपका जो मटेरियल है वो उठा के बाहर फेंक सकता है। आफ्टर दैट ये बात करते हैं हम Reflux ratio की। काफ़ी सारे लोगों को ये कन्फ्यूज़न रहता है कि कई बी एम आर्स में ऐसा दिया रहता है कि Reflux ratio 1090 मेंटेन करना है। इसका मतलब ये है कि जितना भी आपका टोटल बॉल ऑफ उठ रहा है उसमें 10% आप रिफ्लक्स करोगे और 90% आप कलेक्शन लोगे। इसका मतलब है मान लीजिए आपका टोटल बॉल ऑफ मीन्स जो टोटल कंडेंसर से कंडेंस होके आ रहा है, मान लो वो 300 केजी है, तो 1090 के रेशियो में रिफ्लक्स आपका 30 केजी जाएगा और डिस्टिलेट आपका 270 केजी। याद रखिएगा, मैं पहले भी आपको ये बता चुका हूँ कि Reflux ratio बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आप इसके साथ में छेड़ छेड़ा-छेड़ी करेंगे तो आपको कभी भी डिजायर्ड रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे और आप परेशान हो जाएंगे कि आपको सेपरेशन क्यों नहीं मिल रहा है। तो याद रखिएगा कि प्रॉपर Reflux ratio मेंटेन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। आफ्टर दैट हम बात करते हैं इजेक्टर्स की। याद रखिएगा कि बॉइलिंग पॉइंट जो रहता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आपका वैक्यूम आपका प्रेशर के। तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि आपके जो Distillation होते हैं वो एटमॉस्फेरिक भी होते हैं और वैक्यूम भी होते हैं। तो याद रखिएगा कि जो वैक्यूम Distillation होते हैं वो बेसिकली तब यूज़ किए जाते हैं जब जो मेरा मटेरियल है वो हाई बॉइलिंग मटेरियल है और वो हाई temperature पे चांसेस रहते हैं कि वो डिकम्पोज हो सकता है। इन दैट केस मैं वैक्यूम लगा के उसके बॉइलिंग पॉइंट को ड्रॉप करता हूँ ताकि जो मेरा मटेरियल है वो डिकम्पोज ना हो और मेरे को कम एनर्जी में सेपरेशन भी मिल जाए। याद रखिएगा कि वैक्यूम लगाने के लिए मैं यूज़ करता हूँ इजेक्टर्स या फिर वैक्यूम पंप्स। इजेक्टर्स जो होते हैं ये आपके बेसिकली आइदर स्टीम इजेक्टर्स होते हैं या फिर वाटर इजेक्टर्स होते हैं। अगर आप स्टीम इजेक्टर्स यूज़ कर रहे हैं तो इजेक्टर्स के केस में आपको जो स्टीम है डिज़ाइंड, मान लीजिए आपका जो इजेक्टर है वो 8 केजी की स्टीम पे डिज़ाइंड है, तो अगर स्टीम का प्रेशर आपका डिज़ाइंड प्रेशर से कम होगा इन दैट केस आपका वैक्यूम ड्रॉप हो जाएगा। आफ्टर दैट जो आपका इजेक्टर है इस इजेक्टर में के कंडेंसर्स में आपका पानी घूमता रहता है। अगर वो जो पानी है ejector के कंडेंसर्स में जो पानी घूम रहा है उसका जो temperature है, अगर वो temperature आपका बढ़ा हुआ रहेगा इन दैट केस आप परेशान हो जाएंगे, लेकिन आपको जो सफिशिएंट वैक्यूम है वो कभी भी नहीं मिलेगा। तो याद रखिएगा कि आपको, आपको ejector का जो भी है कूलिंग वाटर जो भी ejector में घूम रहा है उसका temperature और स्टीम का प्रेशर, ये दो चीज़ें आपको इमीडिएटली चेक करना है अगर आपको कभी भी वैक्यूम की कोई भी प्रॉब्लम आती है। मान लीजिए आपके पास में कोई कॉम्बिनेशन है वाटर जेट ejector और स्टीम जेट ejector का, तो स्टीम में आप चेक करेंगे कि स्टीम का सफिशिएंट प्रेशर आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है, और वाटर जेट के केस में आप ये देखेंगे कि जो पंप है वो आपका प्रॉपर तरीके से पानी सर्कुलेट कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। आइदर आपकी जो सील यूज़ की आपने पंप में, वहाँ पे किसी तरीके का कोई फेलियर या फिर कोई एबनॉर्मल साउंड या बिहेवियर कुछ वैसा तो नहीं आपको ऑब्जर्व हो रहा है। तो ये जो चीज़ें हैं ये बेसिकली आपको काफ़ी ज़्यादा ध्यान देंगी जब आप Distillation टावर्स ऑपरेट करने जाते हैं। सो, आज के लेक्चर में बस इतना ही। होप आपको आज का मेरा लेक्चर अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा आपका बैरल पंप्स के बारे में। So till then, good bye, have a nice day.